हेलो फ्रेंड्स आपके अपने यूटूब चैनल सभी लोगों को स्वागत है फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंप्रोटन होने वाली है तो इस वीडियो को सुरू से आंतर तक जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो में कंप्यूटर के 100 क्वेस्चन्स को हम करेंगे जूकि सभी competitive exam के लिए महत्पूर होंगे तो पूरा वीडियो जरूर ध्यान से देखें निश्चित ही आपकी एक्जाम में इस वीडियो से एक से दो क्वेस्चन्स जरूर देखने को मिल जाएंगे क्योंकि सभी क्वेस्चन्स हमने सेलेक्टर लेया है तो चलिए फर्स्ट को डिस्क करते हैं computer का पितामा यानि कि father आप computer किसे कहा जाता है चाल्स बैबेज को computer का पितामा कहा जाता है question number two computer सब्द की उत्पति अंगरी जी भासा के किस सब्द से हुई है और computer सब्द का अर्थ होता है गणना करना question number three computer के विकास में सरवाधियो जोगदान कि किसका है तो वान नियुमान का computer के विकास में सरवाधिक योगदान है question number four पर्थम अंकि के computer के blueprint के विकास में सरवाधियो जोगदान है question number four हो गया friends question number five की बात करें सरव पर्थम आधनिक computer की खोज कब हुई थी तो सरव पर्थम आधनिक computer की खोज 1946 में हुई थी question number six की बात करें computer की बहुतिक बनावट क्या कहराती है तो computer की जो बहुतिक यानि physical structure है वो hardware कहराती है question number seven computer के संचालन में परियुक्ट प्रोग्राम नियम तथा computer क्रियाओं से स मंधित अनलिखित स्वामगरी को क्या कहा जाता है तो जितने भी computer को निर्देशित यानि संचालन में परियुक्थ होने वाले प्रोग्राम होएं वो software कहलाते है question number eight की बात करें computer का नियंतरक भाग क्या कहलाता है CPU ये computer का नियंतरक भाग कहलाता है question number nine की बात करें computer का सबसे महतपूर भाग क्या है CPU computer का सबसे महतपूर भाग है question number ten computer का हिंदी नाम क्या है तो हिंदी नाम computer का संगड़क है question number 11 की बात करें computer जनली कितने परकार के होते हैं तो computer तीन परकार के होते हैं कौन-कौन से digital, analog, hybrid computer question number 12 computer आधारित अंतराष्ट्री सूचनाओं का तंत्र क्या कह लाता है question number 13 की बात करें ATM की अविसकारक कौन है तो ATM की अविसकारक जान सेफल बोरनेस जी है ध्यार रखेंगे आप friend question number 14 SMS का क्या अर्थ होता है? SMS का अर्थ है shared message service ध्यार रखेंगे next question number 15 Wll का क्या अर्थ है? Wll का अर्थ होता है wireless in local loop ध्यार रहें Q16. विस्व का पर्थम electronic digital computer का क्या नाम है? तो ये विस्व का पर्थम electronic digital computer है, इसका नाम है NE1. नहां रखेंगे? IBM क्या है? IBM अमेरिका की computer company है. Q18. कुछ computer से related भासाएं कौन कौन सी है? computer से related भासाएं, जैसे basic है, C है, C++, Pascal, Fortran, Cobol, Java, etc. ये सभी computer से related भासाएं हैं, जरू ध्यान रखेंगे, एक्जाम में इससे question पूछे जाते हैं, तो ये important है. question number 19 की बात करें, भारत में निर्मित पर्थम computer का क्या नाम है? तो भारत में निर्मित पर्थम computer का नाम सिधार्थ है. important reference. next question number 20. मस्तिष के कारियाले की नकल करने वाला सबसे तेज गतिवाला computer का क्या नाम है? तो ये quantum इसका नाम है, जो की मस्तिष के कारियाले की नकल करने वाला सबसे तेज गतिवाला computer है. धहां रखेंगे, IC का पूरा नाम क्या है? तो IC का पूरा नाम integrated circuit है. next question number 22 की बात करें. तो friends computer के IC chip जनलिक किसके बनाया जाते हैं? तो ये सिलकान के बने होते हैं. धहां रखेंगे, IC chip को निर्माड किया जाता है, तो ये semiconductor से IC chip को निर्माड होता है. चलिए friends question number 24 की बात करें. प्रोग्राम में तुर्टी जिससे गलत या अनुपयुक प्रडाम उत्पन होते हैं, उसे क्या कहा जाता है? तो प्रोग्राम में तुर्टी जिससे गलत या अनुपयुक प्रडाम उत्पन होते हैं, उसे bug कहा जाता है. क्या bug? धहां रखेंगे question एक जामे पूछा रहा है. next 25 question number की बात करें internet पर server से सूचना पाने के computer process को क्या कहा जाता है तो downloading इस process को कहा जाता है question number 26 की बात करें yahoo, google, yom, msn यह सब क्या है तो generally यह सब internet sites हैं ध्यार रखेंगे चलिए question number 27 की बात करें omr का तातपर क्या होता है तो omr यानि optical mark reader omr का तातपर है ध्यार रखेंगे चलिए question number 28 की बात करें एक byte कितने bit के बराबर होता है तो 1 byte 8 bit के साथ होता है question number 29 1č byte में कितने byte होते हैं तो 1 signal byte में 1024 byte होते हैं ध्यार रखेंगे, यह भी question में पाधी होत तो hear question number 30 की बात करें 1 megabyte यानिकि एक MB में कितने किलो बैट होते हैं तो जन्रली में में 1024 किकलो बैट होते होते हैं धियां रखेंगे यानि कि 1GB सब्सक्राइबिक 1GB यह यह सभी क्वेस्जेन इलेशच्स में पुछेगे हैं तो इस जरूड धियां देंगे पद MB का प्रियोग किस के लिए किया जाता है तो MB का प्रियोग मेगा बाइट के लिए किया जाता है Q33 की बात करें तो www यानि की www के वसकारक तथा परवर्थक कौन है तो Tim Berners-Lee www के परवर्थक तथा प्रेड़ेता है ध्यार रखेंगे तो www की बात करें तो इसका फुल फॉर्वर्म क्या होता है तो World Wide Web यह इसका फुल फॉर्म होता है question number 35 computer में password किस से सुरचा करता है तो computer में password जो है यह तंत्र के अनाधिक्रित अफिगमन से computer की सुरचा करता है password ध्यारखेंगे साथ हूं 36 question number की बात करें IRC का क्या तात्पर होता है तो IRC means internet relay chat यह IRC मतलब होता है यह भी important है चले friends 37 की बात करें CAD का क्या अर्थ होता है तो CAD means computer added design यह CAD का अर्थ होता है question number 38 HLL का क्या होता है तो HLL का तत्पर high level language से है जहां रखेंगे चले question number 39 की बात करें BDU का क्या अर्थ होता है तो visual display unit BDU का अर्थ होता है अच्छे print करने के लिए किसे select क्या जाता है तो इसका answer क्या हो जाएगा file menu को select क्या जाता है print करने के लिए चले friends question number 41 की बात करें keyboard कैसी device है तो keyboard जो है एक input device है ध्यां रखेंगे यह भी exam में पूछा गया है चले friends question number 42 की बात करते हैं computer पर आरोपी अधिकतर तुर्टियां किस के कारण होती है तो computer पर आरोपी जो अधिकतर तुर्टियां होती है और program error के कारण होती है चले question number 43 computer के programming में बच्चों द्वारा परियुक्त भासा कौन से होती है और यह काफी सरल होती है तो यह इस भासा का क्या नाम है लोगो question number 44 की बात करें computer यह पहला computer mouse के जन जाता कौन है तो Douglas, Angel, Bert यह पहले computer mouse के जन जाता है ध्यां रखेंगे यह भी question एक जामे पूछा गया question number 45 की बात करें किसी भी computer के द्वारा internet के माध्यम से internet पर उपलब्त सुभधाओं का प्रियोग करना क्या कहलाता है तो यह cloud computing कहलाता है ध्यां रखेंगे चलिए question number 46 की बात करते हैं Facebook यह बिश्च की सबसे बड़ी social networking site है आप से भी जानते हैं तो इसके प्रेलेता कौन है त यह question number 7 question number 47 किस device मेशन्देश योम आउंकडों को सुर्चित किया जाता है तो किस device मेश फ्लाप्फी डिस्क में सभी संदेश्यों आंक्रों को सुरच्छित किया जाता है Q48. Spam किस विशे से संबंदित है? तो Spam generally computer से related है Q49. Laser printer में कौन सा laser परिक्थ होता है? तो laser printer में अधर चालक laser परिक्थ होता है ध्यान रखेंगे गिजाम में पुछा गया है चली फ्रेंट्स 50 की बात करें द्यू आधारी binary संख्याएं कौन सी होती है? द्यू आधारी binary संख्याएं 0 और 1 होती है ध्यान रखेंगे यह विजाम में पुछा गया है Q51. Ymax किसे संबंदित है? तो generally यह संचार पर्द्योग किसे संबंदित है? ध्यान रखेंगे Ymax की फुलफार्म की बात करें तो World Wide Interoperability for Microwave Access यह Ymax की फुलफार्म है ध्यान देंगे यह विजाम में पुछा गया है चले फ्रेंट्स question number 53 तो चुमबकिये शाही गुड़ पहचान यानि की M-I-C-R Magnetic Ink Character Reader तो यह इसकी फुलफार्म होती है किसकी फुलफार्म होती है? यम-I-C-R की फुलफार्म Magnetic Ink Character Reader है ध्यान देंगे question number 54 computer में गणना करने के लिए कौन सा आयो मुखता उतरदाई होता है? तो computer में गणना करने के लिए arithmetic logic unit यानि की ALU यह generally जिमेदार होता है ध्यान रखेंगे यह भी एकजाम में question पूछा गया है question number 55 भारत में सिलकान बैली की संग्या किस सहर को दी जाती है? तो सिलकान बैली की संग्या भारत में बैंगलेरू सहर को दी जाती है correct answer हो जाएगा question number 56 computer में गणना करने के लिए कौन सा आयो मुख्यता उतरदाई होता है? तो यह अभी डिसक्स किया साथ है ALU यानि arithmetic logic unit यह उतरदाई होता है question number 57 computer पर save की गई फाइल को find करना हो और load करना हो तो इसके लिए किस बिकल का प्रिप किया जाता है open command select करना इस बिकल को use किया जाता है तो ध्यान रखेंगे पद PC का क्या ताथ पर होता है PC means personal computer होता है ध्यान रखेंगे चलिए question number 59 की बात करते है पद PCXT का क्या आर्थ होता है PC means personal computer and XT means extended technology तो इसे भी ध्यान रखेंगे exam में question पूछा गया है question number 60 की बात करें generally data की pressure की गत को मापने के लिए सामना परिक्त होता है तो data की pressure की गत को मापने के लिए bit परत्य second का use क्या जाता है bit परत्य second में ये होता है तो ध्यान रखेंगे चलिए transformation 61 की बात करें question number computer की processor की गत को किसमे अ मापा जाता है तो MIPS यानि कि million instructions per second में computer के processor की गत को मापा जाता है चलिए question number 62 की बात करें तो DOS का पूर रूप क्या होता है disk operating system यह DOS की full form होती है ध्यान रखेंगे चलिए question number 63 Unix operating system को आमतावर पर किस रूप में जाना जाता है तो जो Unix operating system है इसे आमतावर पर multi user operating system के नाम से जाना जाता है तो आप ध्यान देंगे friends मैं आपको याद दिला दूँ अगर वीडियो आपको अच्छे लगती है तो प्लीज एक लाइक जरूर करें क्योंकि आपके लाइक से ही हमें next वीडियो को बनाने के लिए motivation मिलती है और अपने friends zone में जरूर शेयर करें चलिए question number 64 की बात करते हैं computer application के संदर्भ में CRM का क्या अर्थ होता है customer relationship management ये CRM का अर्थ होता है ध्यान रखेंगे चलिए question number 65 की बात करें API का पूल रूप क्या है तो API means application program interface A API का पूल रूप एड़ है question number 66 GIS की सद्धात का लग रूप है तो GIS generally geographic information system का लग रूप है ध्यान रखेंगे चलिए question number 67 ROM यानि की read only memory में store किये प्रोग्राम को क्या कहा जाता है तो जो ROM में store किये प्रोग्राम होते हैं वो firmware कहलाते हैं ध्यान रखेंगे चलिए question number 68 क्यों बढ़ते हैं laser printer की तुलना में dart matrix printer कैसे होते हैं तो laser printer की तुलना में dart matrix printer जो होते हैं वो ध्यान रखेंगे question number 69 भारत का पहला computer कहां स्थापित किया गया था तो भारत का पहला computer भारती सांखिकी संस्थान जो की कोलकाता में इस्थित है वहीं पर स्थापित किया गया था next question html यहने की hypertext markup language तो इसका पिस्तिरत रूप है ध्यान देंगे next question friends 71 commands को ले जाने वाली परकरिया को क्या कहते हैं तो fetching यह command को ले जाने वाली परकरिया को तहते हैं ध्यान रखेंगे question number 72 computer generally परियोग करता के द्वारा computer को दियेगी निर्देशों को क्या कहते हैं तो computer users के द्वारा जो computer को निर्देश दिया जाता है इसको command कहा जाता है command करना तो यह भी exam में पूछा गया ध्यान रखेंगे next computer ब्यास्था को जोडती है जो बिभिन देसों में सूचना संकली तथा satellite के द्वारा बिस्स में पहुचाती है तो उसे हम क्या कहते हैं तो इस ब्यास है तो CD अच्छरों का परियोग compared disk के रूप में किया जाता है ध्यान रखेंगे question no.75 integrated circuit यानि की IC चिप का विकास किस ने किया था तो JS Kilby जी ने IC चिप का विकास किया था ध्यान रखेंगे exam में यह भी पूछा गया है next 76 चुमिकिये disk पर किसकी प्रत होती है तो iron oxide की प्रत ह होती है चुमिकिये disk पर इसे भी ध्यान रखेंगे network कितने प्रकार के होते हैं तो friends network तीन प्रकार के होते हैं अगर बात करें next question network के तीन प्रकार कौंड कौं से है land mine और wine यह तीन प्रकार है अच्छे land की फिलफार्ण की बात करें तो क्या है local area network mine की फिलफार्ण metropolitan area network है और friends अगर wine की बात करें तो wide area network wine की फिलफार्म होते हैं तो इसे ध्यान रखेंगे सभी exam में पूछे रहें questions important है question 82 computer तथा उससे जुड़े समस्त यंत्रों को क्या कहा जाता है तो computer तथा उससे जितने भी parts joint होते हैं joint होते हैं उसको hardware कहते हैं hardware में में जैसे printer है screener है तो यह सभी आते हैं ध्यान रखेंगे question 83 computer के संचालन के लिए friends computer के संचालन के लिए निर्मित प्रोग्राम को क्या कहा जाता है तो इसके संचालन के लिए निर्मित प्रोग्राम को software कहा जाता है ध्यान रखेंगे साथियों क्या computer के संचालन के लिए निर्मित प्रोग्राम को क्या कहा जाता है software कहा जाता है चलिए question number 84 की बात करते हैं friends वह computer इसमिरती जहां data program आस्थाई रूप से संचित के जाते हैं इसके data को पढ़ा सुधारा जा सकता है यह तर्थ computer बंद करने पर स्वाप्त हो जाती है तो ऐसा किस memory में होता है तो ऐसा RAM memory में होता है RAM की फुल फार्म क्या होती है random access memory ध्यान रखेंगे question number 85 यह memory अस्थाई memory है जो computer बंद होने पर भी स्वाप्त नहीं होती है ऐसा किस memory में होता है तो ऐसा ROM में होता है read only memory में इसे भी ध्यान रखेंगे exam में पूछा गया है question number 86 की बात करें friends मानु निर्मित computer program जो computer परणाली के अंदर प्रभेश कर data को हन पहुचाते हैं वो क्या कहलाते हैं तो computer virus होते हैं तो ध्यान रखेंगे next 87 computer virus से बजने के लिए किस प्रकार के program बनाए गया है तो antivirus program computer virus से बजने के लिए बनाए गया है next question 88 किसके द्वारा computer को telephone line से जोड़ा जाता है तो modem के द्वारा computer को telephone line से जोड़ा जाता है modem के फुलफार पर करें तो क्या है modulator demodulator ध्यान रखेंगे चले friends question number 89 की बात करें data आथा हो निर्देशों को computer में डान ले है तो प्रियुक्तियों को क्या खा जाता है तो friends अगर कुछ input device की बात करें तो जिसे mouse, keyboard, scanner, decalder, micr, web camera, biometrics device ये सभी कुछ महाथपूर input device हैं ध्यान रखेंगे क्योंकि exam में input device, output device से questions जरू पूछा जाते हैं question number 91 कुछ महाथपूर output device की बात करें तो कौन-कौन से जिसे printer, monitor, video display है, video display unit, speaker ये सभी output device है ध्यान रखेंगे friends question number 92 basic का क्या अर्थ होता है तो basic का अर्थ होता है beginner's all-purpose symbolic instructions code ये basic का अर्थ होता है ध्यान रखेंगे friends next question 93 की बात करें cobald की full form क्या होती है तो common business-oriented language एक cobald की full form है क्या common business-oriented language ध्यान रखें की जाम में पुछे जए है question 194 CAM की full form क्या होती है computer-aided manufacturing ये CAM की full form है द्ध्यान देंगे, OMR की फ्लिफर्म Optical Mark Reader होती है, क्या?Optical Mark Reader, Next 98 की बात करें, UPS के फ्लिफर्म क्या होती है, तो, क्या होती है साथियो, Union Terpitable Power Supply, क्या साथियो, Union Terpitable Power Supply, ये UPS की फ्लिफर्म होती हूँ, ये बिफ गिजाम में पूछा गया है, फॉर्थ डबलू की बात करें साथियों इसके फिलो फार्म क्या होती है तो फॉर्थ डबलू की फिलो फार्म होती है वर्ल वाइड वेव वार्म यह भी एकजाम में पूछे लिए ध्यान रखेंगे कॉश्चन नबर 100 विस कंप्यूटर साचता दिवस को मना जाता है तो सभी इंपर्टन को हमने डिस्टर्स कर लिया साथियों आसा करता हूं आप सभी लिए वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक जरूर करें और अप का लाभ मिल सके फ्रेंट्स और अपनी सुझाओ को कमेट बॉक्स में लिखकर आप जरूर बताएं इस वीडियो की पीडियाफ आप डिस्क्रेप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं तो फिर फ्रेंट्स वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत ध